ऑल राइट गाइस, तो आज के दिन हम लोग बात करेंगे suzlon energy share के बारे में। तो पिछले दिन suzlon energy share ने लगभग लगभग 12 परसेंटेज के आसपास एक बहुत ही बढ़िया तेजी देखने को मिला है। यहाँ पे आप देख ही सकते हो कि पिछले दिन आ, ये शेयर ने 12 परसेंटेज का तेजी दिखाया है और इस 12 परसेंटेज तेजी के बाद अभी बहुत सारे इन्वेस्टर के मन में यह ख्याल आ रहा है क्या अभी suzlon energy share को बाई कर लेना चाहिए, क्योंकि अभी मार्केट भी गिर रहा है और suzlon energy share का प्राइस भी बहुत ही ज़्यादा कम है, तो अभी क्या बाई करना चाहिए, फंडामेंटली क्या ये स्टॉक अच्छा हो गया है उसके बारे में फंडामेंटल एनालिसिस भी करूँगा थोड़ा सा। उसके साथ ही साथ हम लोग यहाँ पे बात करेंगे टेक्निकल एनालिसिस की। टेक्निकल एनालिसिस क्या कहता है, किस हद तक अभी ये suzlon energy का शेयर अपसाइड मोमेंटम कर सकता है, क्या आ, अगले दिन फिर से इसी तरह के सेम तेजी दिखाएगा, उसके बारे में भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी हम लोग बात कर लेते हैं थोड़ा सा फंडामेंटल एनालिसिस की। और फंडामेंटली गाइस ये स्टॉक बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि कॉन्स्टेंटली 2011 से यहाँ पे लॉस ही दिख रहा है, नेट प्रॉफिट माइनस के अंदर ही है। 4000 करोड़, 3500 करोड़, 9000 करोड़ इसी लेवल का आसपास लॉस हुआ करता था। अभी फिलहाल के लिए प्रॉफिट भी नहीं है। इसका जो अदर इनकम कैटेगरी है इसमें प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि अदर इनकम कैटेगरी के अंदर यहाँ पे 2487 करोड़ के आसपास आ चुका है, यानी कि ऑपरेशनल जो प्रॉफिट है वो बहुत ही ज़्यादा कम है, जिसके वजह से अभी फंडामेंटली ये स्टॉक बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो फिर हमको क्या करना चाहिए, क्या ये स्टॉक से दूर रहिए? तो मैं कहूँगा कि आप इसी स्टॉक से दूर रहेगा तो फिर आपके लिए अच्छा होगा। अगर आप ये स्टॉक के अंदर ऑलरेडी स्टॉक खरीद चुके हैं तो फिर आपको क्या करना चाहिए, मैं उसके बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा। आप देखिए कि कंपनी हैज़ रिड्यूस डेट, यहाँ पे प्रोस के अंदर थ्री मतलब सिर्फ और सिर्फ थ्री प्रोस है, और कॉन्स के अंदर देखिए यहाँ पे आप देखिए कि लगभग लगभग का आपको यहाँ पे एट कॉन्स देखने को मिलेगा, यानी कि बहुत ही ज़्यादा वीक ये शेयर है, फंडामेंटली बहुत ही ज़्यादा वीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं फंडामेंटल एनालिसिस की। एनालिसिस कर लिया, उसके बाद टेक्निकल एनालिसिस की। यहाँ पे हम लोग एक ट्रेंड लाइन को डालेंगे, ठीक है। तो ये लेवल का आसपास एक बहुत ही बढ़िया सपोर्ट है और मार्केट ने एग्जैक्टली इसी लेवल का आसपास से सपोर्ट लेने की कोशिश किया है। और थोड़ा सा देख लेते हैं कि कितने बार ये ट्रेंड लाइन को टेस्ट किया है। तो यहाँ पे आप देखिए कि आ, सबसे पहले यहाँ पे टेस्ट किया, उसके बाद दूसरी बार यहाँ पे हो गया, तीसरी बार यहाँ पे हो गया और फोर्थ टाइम यहाँ पे हो गया। अगर फिफ्थ टाइम आता है उसके बाद सिक्स टाइम जैसे ही आएगा उसके बाद ये शेयर में ये ट्रेंड लाइन को गिरावट देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर कोई भी ट्रेंड लाइन चार से ज़्यादा बार अगर टी टेस्ट हो जाता है तो फिफ्थ टाइम या फिर सिक्स टाइम ये ट्रेंड लाइन को होल्ड नहीं कर पाता है, जिसके वजह से हमको गिरावट देखने को मिलता है। उसके साथ ही साथ हम लोग यहाँ पे आपको दिखाएंगे कि ये इस लेवल का आसपास एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी हमको देखने को मिला था। आपको मैं दिखाता हूँ, ये जो एक है लेफ्ट शोल्डर, उसके बाद ये है हेड, उसके बाद यहाँ पे आता है राइट शोल्डर, और इसी लेवल का आसपास एक ब्रेकआउट देखने को मिला था। मगर ऊपर के लेवल से इतना ज़्यादा सेलिंग प्रेशर है कि फिर से ये ट्रेंड लाइन को रिटेस्ट करने के लिए आ चुका है और हेड एंड शोल्डर पैटर्न जो था वो इनवैलिड हो गया। जितने भी सारे लोगों ने हेड एंड शोल्डर पैटर्न को देख के यहाँ पे ट्रेड को एंट्री किया था उन सारे लोगों का नुकसान देखने को मिला है। यहाँ पे हेड एंड शोल्डर पैटर्न देखने को मिला था। तो अभी हम लोग बात कर लेते हैं अभी आपको क्या करना चाहिए। तो फिलहाल के लिए सपोर्ट लेवल का आसपास आ चुका है, फिर से ये क्या करेगा कि ये टेन टू इलेवन रुपीज़ का आसपास आ सकता है। तो हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कितने हद तक तेजी देखने को मिलेगा आपको। लगभग लगभग आपको फोर्टी परसेंटेज का आसपास यहाँ पे थोड़ा सा थोड़ा सा अपसाइड मोमेंटम देखने को मिल सकता है या फिर नहीं भी मिल सकता है, क्योंकि इसी लेवल का आसपास इलेवन रुपीज़ का आसपास एक बहुत ही बढ़िया सेलिंग प्रेशर है। हेड एंड शोल्डर पैटर्न में भी यहाँ पे ब्रेकआउट दिया, उसके बाद भी शेयर ने उतना अच्छा तेजी नहीं दिखाया है। तो फिर आपको इस लेवल का आसपास एग्जिट कर देना चाहिए अगर आपको थोड़ा सा वेट करना है, क्योंकि यह ट्रेंड लाइन को ऑलरेडी फोर बार रिटेस्ट कर चुका है, तो फिर आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए। जैसे ही यहाँ पर फोर्टी परसेंटेज का आसपास आपको मुनाफा देखने को मिलेगा तो फिर आप इसी लेवल का आसपास से एग्जिट कर सकते हो। थोड़ा सा अगर हम लोग ट्रेंड लाइन को डालते हैं तो गाइस इसी लेवल का आसपास से आपको थोड़ा सा ही अपसाइड मोमेंटम दिखेगा। करंट लेवल की बात करें तो करंट लेवल से आपको फोर्टी परसेंट में भी नहीं मिलेगा, लगभग लगभग ट्वेंटी एट परसेंटेज के आसपास यहाँ पे रेजिस्टेंस जोन है, क्योंकि ये रेजिस्टेंस को भी ऑलरेडी थ्री टाइम्स रिटेस्ट कर चुका है। तो देखते हैं कि किस हद तक जाता है, क्योंकि सपोर्ट लेवल को भी फोर टाइम टेस्ट कर चुका है और रेजिस्टेंस को भी यहाँ पे थ्री टाइम टेस्ट कर चुका है। और इसका जो चलने का जो प्रोबेबिलिटी है वो थोड़ा सा कम है, क्योंकि यहाँ पे हेड एंड शोल्डर पैटर्न जो कि एक पावरफुल पैटर्न होता है, उस पैटर्न में भी यहाँ पे उतना अच्छे से तेजी नहीं देखने को मिला है। अगर हम लोग मंथली टाइम फ्रेम की बात करें तो मंथली टाइम फ्रेम के अंदर यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं और यहाँ पे भी एक थोड़ा सा ट्रेंड लाइन को डालते हैं।
तो इसमें भी गाइस थोड़ा बहुत यहाँ पे भी हेड एंड शोल्डर पैटर्न देखने को मिल रहा है। आप अगर थोड़ा सा गौर करोगे तो मैं तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये है मंथली टाइम फ्रेम के अंदर। मंथली टाइम फ्रेम के अंदर जितने भी सारा पैटर्न बनते हैं वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल पैटर्न होता है। और आपको यहाँ पे थोड़ा बहुत यहाँ पे हेड एंड शोल्डर पैटर्न दिख रहा है, ठीक है, ये आपको दिख रहा होगा, तो भी आप बॉटम बोल सकते हो। तो ये एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न यहाँ पे भी देखने को मिला है, मगर उतना अच्छे से यहाँ पे तेज़ी देखने को नहीं मिला है। और ये सपोर्ट लेवल को भी टेस्ट कर चुका है। अगर यहाँ पे ब्रेकआउट देता है, अब थोड़ा सा गौर करके सुनिए, अगर यहाँ पे ब्रेकआउट आता है, यहाँ पे भी एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न दिख रहा है, अगर ये हेड एंड शोल्डर पैटर्न के अंदर ब्रेकआउट देता है विथ वॉल्यूम के साथ, तो फिर गाइस ये शेयर एक बहुत ही बढ़िया उछाल दिखा सकता है। लगभग लगभग हमारा फर्स्ट टारगेट रहेगा नाइनटीन रुपीज़ का आसपास, जो कि 100% अपसाइड है। उसके बाद हमारा जो अगला टारगेट आएगा वो रहेगा 25.55 रुपीज़ का आसपास, 26 रुपीज़ भी आप बोल सकते हो, तो 26 रुपीज़ का आसपास इस लेवल का आसपास भी आ सकता है। तो ये क्या कुछ पैटर्न दिख रहा है मंथली कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न के अंदर हमको एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न दिख रहा है। आप भी देख सकते हो, आप भी आप अपना टेक्निकल एनालिसिस कर सकते हो। फंडामेंटली गाइस ये शेयर उतना अच्छा नहीं है अभी तक, ये शेयर के अंदर उतना ज़्यादा फंडामेंटली गुड जो रीज़न है वो मैं अभी तक नहीं दिखा हूँ। तो अगर आप इस तरह का टेक्निकल एनालिसिस चाहते हो, इसी तरह का कि अगर आप चाहते हो कि suzlon energy share जब ब्रेकआउट देगा तो आपको नोटिफिकेशन चल जाए, तो फिर आपको उसके लिए एक ही काम करना पड़ेगा जो कि है फ्री ऑफ कॉस्ट। सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा। जैसे ही यहाँ पे suzlon energy share के अंदर हमको एक बहुत ही अच्छा खासा ब्रेकआउट दिखेगा, उसके बाद हम लोग ट्रेड ले सकते हैं। थोड़ा सा स्टॉप लॉस दे के हम लोग स्टॉप लॉस देंगे 7.05 रुपीज़ के आसपास, इस हद तक हम लोग स्टॉप लॉस देंगे। और एक बहुत ही बेहतरीन एक आप मीडियम टर्म के लिए यहाँ पे इसको होल्ड कर सकते हो। लॉन्ग लॉन्ग टर्म के लिए ये शेयर बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। So thank you so much for watching this video.